नमस्कार, आपका स्वागत है। वास्तुशास्त्र में आठ विधियों और अठारह वास्तु के अलावा भी अनेक प्रकार के वास्तु दोषों का वर्णन किया गया है, जो प्रकृति अथवा मनुष्य द्वारा निर्मित हो सकते हैं। इन्हें वेध कहा जाता है। वेध का तात्पर्य है प्रकाश और वायु के मार्ग में रुकावट। आमतौर पर कुछ वेध हमें आसानी से नजर आते हैं, जैसे चौराहा, रुका हुआ पानी, नाला और खंबा इत्यादि। अनेकों वृक्षों का निवास स्थान के आसपास होना भी वास्तु दोष का कारण बन जाता है। वैसे तो हरे भरे और पर्यावरण के पोषक वृक्षों के महत्व अवर्णनीय है, लेकिन इनका गलत स्थान पर लग जाना वृक्ष वेध कहलाता है। भवन के मुख्य प्रवेश द्वार के सामने किसी भी प्रकार का वृक्ष होने से वृक्ष वेध उत्पन्न होते हैं। अतः वास्तुशास्त्र के अनुसार ये पेड़ घर के सामने हो तो मकान मालिक को न घर का न घाट का वाली स्थिति में रखते हैं और उसका कई कार्यों में नुकसान भी करवा देते हैं। तो चलिए जान लेते हैं हमारे द्वार के सामने कौन सी चीजें और वृक्ष नहीं होने चाहिए। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको ऐसे आध्यात्मिक जानकारी वाले वीडियो देखने को मिल सके। पहली बात, घर के प्रवेश द्वार के सामने वृक्ष हो तो वह भी एक प्रकार का वेध उत्पन्न करता है। अतः घर के प्रवेश द्वार पर कोई वृक्ष नहीं होना चाहिए। इस प्रकार के वेध के कारण भवन में निवास करने वालों को सदैव परेशानियों का सामना करना पड़ता है और अपमान सहना पड़ता है। दूसरी बात, द्वार के सामने कोन, कोल्हू, खंबा, कुआं, मंदिर अथवा कील हो तो द्वार के लिए शुभ माना नहीं जाता। तीसरी बात, मुख्य द्वार के सामने कुआं, हैंडपंप अथवा पानी की टंकी हो तो मानसिक असंतुलन बना रहता है और घर में हमेशा ही धन की कमी बनी रहती है। इस वेध के कारण भवन में निवास करने वाले सदैव परेशान रहते हैं। चौथी बात, घर के दहलीज के सामने ठोका हुआ अथवा गड़ा हुआ कील भी वेध का कारण बनता है। पांचवी बात, घर के दरवाजे के सामने सीढ़ी बनाना भी वेध करने वाला होता है। इससे परिवार के सदस्यों की उन्नति रुक जाती है। छठी बात, विद्युत अथवा टेलीफोन के खंभे भी घर के मुख्य द्वार के सामने नहीं होने चाहिए, नहीं तो बेवजह रोगों का सामना करना पड़ता है और घर में लक्ष्मी का अभाव बना रहता है। सातवीं बात, यदि घर के सामने पलाश का पेड़ हो तो गृह स्वामी सदैव पराजित होता रहता है। आठवीं बात, यदि प्रवेश द्वार के सामने इमली का वृक्ष हो तो घर के सदस्यों की अकाल मृत्यु हो जाती है। नवी बात, औदुम्बर का वृक्ष यदि मकान के सामने हो तो वह पवित्र होते हुए भी परिवार के सदस्यों में आंखों का रोग उत्पन्न करता है। घर के सामने पीपल का वृक्ष भूत प्रेत की पीड़ा उत्पन्न करता है। गृह स्वामी के भीतर हमेशा डर बना रहता है। घर के ऊपर यदि किसी वृक्ष की परछाई पड़ती हो तो उस घर पर निद्रा देवी का शासन होता है। घर में तमोगुण, अस्थि पीड़ा, पित्त का कष्ट और तपेदिक जैसे रोग, साइटिका, संधिवात जैसी भयंकर बीमारियां उत्पन्न हो जाती है। ऐसे घर में निवास करने वाले रोगों का इलाज डॉक्टर भी नहीं कर पाते हैं।
आंगन में दूध वाले वृक्ष घर का नाश करते हैं, अतः बरगद, आक, मदार आदि के वृक्ष नहीं लगाने चाहिए। केले, बादाम, खजूर, आम, अंगूर, बेर आदि के वृक्ष भी आंगन में कभी लगाने नहीं चाहिए। देवताओं के पेड़ भी आंगन में नहीं लगाने चाहिए। यदि केला गंधर्व का पेड़ है तो लाल कनेर सूर्यदेव का है, इसलिए इस प्रकार के पेड़ आंगन में नहीं होने चाहिए। पीपल और चंदन का वृक्ष आंगन में लगा सकते हैं, लेकिन प्रवेश द्वार के सामने नहीं। तुलसी का पौधा अवश्य लगाना चाहिए। घर के पश्चिम दिशा में पीपल का वृक्ष, पूर्व दिशा में बरगद का वृक्ष, दक्षिण दिशा में गुलर का वृक्ष एवं उत्तर दिशा में कैद का वृक्ष लगाने का संकेत वास्तुशास्त्र में मिलता है। बरगद जैसे बड़े वृक्ष की जड़ घर की नींव में जाकर उसे नुकसान पहुंचा सकती है, इसलिए इसका घर के निकट होना अशुभ कारक होता है। तुलसी, चंदन, पिपरा मूल के पेड़ लगाने की आज्ञा वास्तुशास्त्र जरूर देता है। आंगन में धनिया लगाने से गृह स्वामी को स्थान परिवर्तन करना पड़ता है। यदि वह नौकरी पेशा हो तो उसका तबादला हो जाता है। तो दोस्तों, इस प्रकार से आप अपने घर के मुख्य द्वार के सामने ऐसे पेड़ ना लगाएं। उम्मीद है ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट में जय मां लक्ष्मी अवश्य लिखे, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।